यूपीपीएससी के तीन सौ पचानवे पदों पर सीधी भर्ती के लिए आवेदन शुरू। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग विभिन्न चरणों में तीन सौ पचानवे पदों पर सीधी भर्ती करने जा रहा है। इसके लिए बुधवार से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। आवेदन करने एवं आवेदन शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि 14 जुलाई है। आवेदन पत्रों की हार्ड कॉपी जमा किए जाने की अंतिम तिथि 28 जुलाई निर्धारित की गई है। यूपीपीएससी ने तीन सौ पचानवे पदों पर भर्ती के लिए विस्तृत विज्ञापन जारी किया है। इसके अनुसार उत्तर प्रदेश आयुष विभाग में स्पेशलिस्ट के 23 पदों पर भर्ती की जाएगी। इनमें आठ पद होम्योपैथिक चिकित्सा अधिकारी और पंद्रह पद होम्योपैथिक आवासीय चिकित्सा अधिकारी के हैं। वहीं उत्तर प्रदेश आयुष विभाग में यूनानी चिकित्सा अधिकारी के 26 पद, रीडर कुलियात के एक पद हैं, रीडर अमराजे जिल्द व तजनियत के एक का एक पद है, प्रवक्ता अरबी के एक पद पर भर्ती होनी है। वहीं विधि विज्ञान प्रयोगशाला में वैज्ञानिक के अधिकारी के इकतालीस पदों पर भर्ती होगी। इनमें जीव विज्ञान क्षेत्र प्रक्षेत्र के 22 पद हैं, कंप्यूटर फोरेंसिक क्षेत्र और प्रक्षेत्र के नौ पद हैं, भौतिक शास्त्र प्रक्षेत्र के छः पद हैं, रसायन शास्त्र क्षेत्र और प्रक्षेत्र के तीन पद हैं, आचार विज्ञान क्षेत्र और प्रक्षेत्र के एक पद शामिल हैं। भर्ती में जितनी देर आयु सीमा में मिलेगी उतनी छूट। प्रदेश में एकमात्र पीसीएस के पदों पर भर्ती को छोड़कर कोई भी भर्ती नियमित अंतराल से नहीं हो पा रही। कई पदों पर तो 10-10 साल से भर्ती नहीं निकली है। भर्तियों के इंतजार में लाखों अभ्यर्थी ओवरेज हो गए। अभ्यर्थी चाहते हैं कि भर्ती में जितनी देर हो उसमें शामिल होने के लिए ओवरेज अभ्यर्थियों को अधिकतम आयु सीमा में छूट मिले। अपर निजी सचिव एपीएस भर्ती का पिछला विज्ञापन वर्ष 2013 में जारी किया गया था। ये भर्ती भी अब तक पूरी नहीं हुई है। 2013 के बाद एपीएस के पदों के लिए कोई नई भर्ती नहीं आई। एलटी ग्रेड शिक्षक के पदों पर भर्ती का पिछला विज्ञापन 2018 में जारी किया गया था। अभ्यर्थी पाँच साल से भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। वहीं खंड शिक्षा अधिकारी के पदों पर भर्ती का विज्ञापन भी 2018 में जारी हुआ था, जिसके बाद कोई नई भर्ती नहीं आई।